पूर्णाइब दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल फूडी में जहां हम हर रोज आपके लिए टेस्टी टेस्टी रेसिपी लाते रहते हैं और इसी के चलते आज एक बार फिर हम आपके लिए एक ऐसी चटनी की रेसिपी लाएं हैं जिसे खाते ही आप इस के दिवाने हो जाएंगे वैसे आप ये बात तो जानते ही होंगे कि इंडियन फूड में चटनी का बहुत बड़ा रोल होता है मौसम के हिसाब से चटनी बनाई जाती है हाला कि कुछ चटनियां साल भर बनाकर खाई जाती है प्याज और टमाटर से बनने वाली चटनी भी उसी लिस्ट में शामिल है प्याज और टमाटर को सलाद के लिए काफी इस्तेमाल किया जाता है इसके साथ ही लंच और डिनर में बनने वाली सबजियों में भी इनका काफी यूस किया जाता है टमाटर की सबजी बनने के साथ ही इसका उप्योग ग्रेवी और लौंजी में भी किया जाता है इसी तरह प्याज भी ग्रेवी के लिए काम में लाई जाती है दोस्तों प्याज और टमाटर से तयार होने वाली चटनी काफी टेस्टी होती है प्याज टमाटर की चटनी गुणों से भरपूर होती है और इसका सेवन शरीर के लिए भी काफी फायदेमंद हो तो चलिए जानते हैं इसे बनाने का आसान सा तरीका साथ ही तड़के के लिए आपको चाहिए होगा राई एक टी स्पून, सूखी कस्मीरी लाल मिर्च दो, कड़ी पत्ते छैसे आठ, उड़त दाल आदा टी स्पून, तेल दो टी स्पून. चलिए अब फटाफट इसे बनाना शुरू करते हैं, प्याज और टमाटर की टेस्टी चट्मी बनाने के जब से पहले टमाटर, अद्रक और प्याज को बारिक काट लें, इसके बाद एक कड़ाई में दो चम्मच तेल डाल कर गर्म करें, जब तेल गर्म हो जाए तो उसमें एक चम्मच उडदकी डाल और तीन से चार सूखी लाल मिच डाल कर भुनने दें, जब तक सुनहरी भूरी ना हो जाए तब तक इसे सौट करें, इसके बाद कड़ाई में प्याज और अद्रक डाल दें, इसे भी चलाते हुए कुछ देर तक भून लें, जब प्याज थोड अनुसार नमक डाल कर मिलाएं, अब मिक्षर को एक से दो मिनट तक भुनने के बाद इसमें कड़ू कस नारियल मिला दें, और कुछ सेकेंड तक सौट करने के बाद गैस बंद करतें, अब तयार मिक्षर को कुछ देर तक ठंडा होने दें, इसके ठंडा होने के बाद इसे म तेल गर्म होने के बाद राई उड़त डाल कड़ी पत्ते और सूखी मिर्ष्ट डाल कर चटकने तक भूने इसके बाद इस तड़के को चटनी के उपर डाले और मिक्स करें स्वाद से भरपूर प्याज टमाटर की चटनी बनकर तयार है इसे लंच या डिनर के साथ परोसें दोस्तो प्याज और टमाटर से बनी ये चटनी किसी भी खाने के साथ खाई जा सकती है ये आपके खाने के स्वाद को दोगना कर देगी दोस्तों आपको ये रेसेपी कैसे लगी हमें कमेंट शेक्षन में जरूर बताएं साथ ही इसी तरह की इजी और टेस्टी रेसेपी के लिए बने रहे हमारे चैनल फूडी के साथ धन्यवाद